नेशनल डिफेंस एकेडमी में जाना अब आसान हो रहा है। जी हाँ, जो लेवल NDA के एग्जामिनेशन का थोड़े टाइम पहले था अब उससे कम है, कट ऑफ बहुत कम है। मैं समझाता हूं पूरा सिनेरियो क्या हुआ है, आप सब लोगों के लिए अच्छी न्यूज है, गारंटी की बात है। देखो, अभी अभी यूपीएससी ने मार्क्स रिलीज करे हैं रिकमेंडेड कैंडिडेट्स के, जिससे हमें यह पता लगा कि जो मिनिमम मार्क्स थे रिटन एग्जामिनेशन के वो 292 थे और जो लास्ट बच्चा टोटल मार्क्स में था वो 646 था। अब इस चीज को समझते हैं, इसका मतलब क्या है। भाई ये कंप्लीट एनालिसिस है कुछ पिछले सालों का, मैंने आपके लिए बनाया है कंप्लीट प्रोसेस समझाने के लिए। टोटल जो मार्क्स होते हैं 1800 होते हैं, 900 रिटर्न, 900 एसएसबी, 1800 में से फाइनल कट ऑफ निकलती है। अगर आप 2020, 21, 22 देखोगे तो टोटल मार्क्स जो है वो 700, 720 इसके हेर फेर में घुमा करते थे, ठीक है। इसके साथ साथ जो रिटर्न की जो कट ऑफ होती थी 900 मार्क्स में से वो 340, 50, 60 यहां तक घूमी है। 2022 के फर्स्ट पेपर में 360 भी गई है, आप समझ रहे हो। 360 नंबर हुआ करते थे out of 900, section cut off 25% हुआ करती थी। यहीं पे इस बार का देखो जो 2023 का सेकंड है, इसकी जो कट ऑफ गई है रिटर्न की 292 गई है। कहां 360, कहां 292, 900 में से सिर्फ दो सौ बानवे नंबर लाने हैं। सेक्शन कट ऑफ अभी रिलीज नहीं हुई है, बट मेरा अंदाजा है 20% का, बट बाई चांस हो सकता है 25 भी जाए, बट 20% का मेरा अंदाजा है, ठीक है। अब इससे पहले 301 थी, उससे पहले 316 थी। ट्रेंड देख रहे हो आप, ट्रेंड नीचे जा रहा है भाई साहब। पेपर का लेवल इतना ज्यादा नहीं बढ़ा है कि बच्चा इतने मार्क्स स्कोर करने में बहुत दिक्कत कर रहा है। मतलब लेवल बढ़ रहा है, चेंज हो रही है, पैटर्न चेंज हो रहा है, बट इतना नहीं हो रहा, इस लेवल का नहीं है चेंज। दो सौ बानवे नंबर 900 में से लाना, मतलब इससे ज्यादा इजी अब क्या होगा। और जो सिलेबस होता है मैथ्स का इलेवन ट्वेल्थ बेस्ड, जीएटी का टेंथ बेस्ड, ये सिलेबस है। अगर इससे इजी एग्जामिनेशन इतने बड़े लेवल के पोस्ट के लिए, मतलब भाई NDA में जाना मजाक थोड़ी ना है। NDA गए बच्चा पूरी जिंदगी के लिए सिक्योर के लिए सिक्योर हो गया, permanent commission Indian arm forces में ऑफिसर, ए ग्रेड ऑफिसर, इंडिया में सबसे ज्यादा ऑफिसर में सैलरी एक डिफेंस ऑफिसर की होती है। ए ग्रेड ऑफिसर है, 60 साल तक आपको सैलरी मिलनी है। इससे इजी एग्जामिनेशन हो नहीं सकता। अगर अब भी तेरा एग्जामिनेशन नहीं निकलेगा तो मुझे नहीं पता कब निकलेगा। भाई साहब पढ़ाई करो, NDA 1 2024 आ रहा है, उसके लिए आपकी क्लासेस रेगुलर सारी लग चुकी है। ये मंथली करंट अफेयर भी आपका लग रहा है, आप देखोगे तो आपकी पूरी टीम मैराथन्स की बाढ़ ला रखी है कि भाई बच्चे किसी तरह से सिलेक्शन हो जाए। कोई बच्चा अगर इन क्लासेस को भी एंड में देख लेगा ना तो भी भाई साहब उसका पेपर क्लियर हो जाएगा। लेकिन पॉइंट ये है, उस डेडिकेशन से मेहनत कर, तो टाइम पास में कुछ नहीं होगा। इधर उधर की बातों में विश्वास मत कर और सीधा फोकस रख के मुझे क्लासेस करनी है NDA 1 2024 के थ्रू अकेडमी जाना, ठीक है। ये न्यूज आपके साथ शेयर करनी थी, बाकी मिलते हैं आपसे भाई क्लासेस में। जय हिंद, जय।